Hi friends, welcome back. आज के ट्रेडिंग सेशन में मैंने तीन स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया है। आज के इस वीडियो में मैं उन तमाम लॉजिक को आपके साथ शेयर करूंगा कि मैंने इन स्टॉक को क्यों बाई किया है, इनको कहाँ पे सेल करूंगा और मेरी फर्दर स्ट्रेटजी क्या है। लेकिन आप इस वीडियो से सिर्फ सीखेंगे, ये बाई और सेल का रिकमेंडेशन नहीं होगा। मेरा पर्पस आपको सिर्फ सिखाना है। तो मैंने ज़ीरोधा में लॉगिन किया है। यहाँ पे जो यूआरएल है आप इसको ध्यान से देख लें, S T T P S kite dot Zerodha dot com dot slash position, ये है यू आर एल। और यहाँ पे आप पोजीशन पे ऑलरेडी मैंने क्लिक करके रखा है। यहाँ पे क्लाइंट आईडी हाइड है। अब अगर आप देखोगे तो यात्रा जो है, यात्रा ऑनलाइन, इसका मैंने ढाई हज़ार शेयर ऐड किया है वन थर्टी एट के एवरेज प्राइस पे, और यहाँ पे मुझे अप्रोक्सीमेट टेन थाउजेंड का प्रॉफिट आज के डेट में हो रहा है। ये जो भी बाइंग है ये मैंने आज किया है। उसके बाद अगर हम whirlpool की बात करें तो यहाँ पे आ, मेरे मैंने हंड्रेड क्वांटिटी ऐड किया है और यहाँ पे मुझे सेवन पॉइंट सेवन के का प्रॉफिट है। अगेन टेक महिंद्रा को मैंने डेढ़ सौ क्वान्टिटी ऐड किया है, यहाँ पे आ, एक छोटा सा प्रॉफिट आपको दिखाई दे रहा है। अब मैं आपको फर्दर बताने वाला हूँ कि यहाँ पे मेरी स्ट्रेटजी क्या है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं यात्रा ऑनलाइन से। ओके, यात्रा ऑनलाइन को अगर आप मुझे फॉलो करते हैं तो मैंने पाँच दिन पहले इसके ऊपर एक वीडियो डाला था कि इस स्टॉक में एक बड़ी तेज़ी आ सकती है। वो तमाम रीज़न मैंने इस वीडियो में एक्सप्लेन किया था कि क्यों ये स्टॉक ऊपर जा सकता है। तो अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो आप जाकर देख लें, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। अब अगेन वापस आते हैं यात्रा ऑनलाइन के चार्ट के ऊपर, क्योंकि चार्ट ही यहाँ पे मेरा फ्रेंड है और ये मुझे अच्छे तरीके से गाइड करता है कि मुझे क्या करना है। तो अगर आप देखोगे तो ये जो स्टॉक है एक बड़े रैली में था, बड़े अपट्रेंड में था, वहाँ से स्टॉक लगातार नीचे आने लगा। अब कोई भी स्टॉक नीचे आता है तो हमें कैसे पता चलेगा कि स्टॉक में फर्दर गिरावट नहीं होगी, स्टॉक अब नीचे नहीं जाएगा। इस चीज़ को आइडेंटिफाई करने के लिए एक टेक्निकल टूल का मैं यूज़ करता हूँ, वो होता है फॉलिंग वेज। फॉलिंग वेज को अगर अगर हम अलग अलग चार्ट पैटर्न के साथ कंबाइन करके यूज करें तो एक्यूरेसी काफ़ी हाई हो जाती है। तो यहाँ पे मैं आपको फॉलिंग वेज ड्रॉ करने का तरीका बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको देखना है कि स्टॉक में टॉप से कितनी गिरावट है। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे thirty eight percent, thirty percent से ज़्यादा अगर स्टॉक में गिरावट है तो यहाँ पे एक्यूरेसी काफ़ी हाई हो जाती है। तो पहला क्राइटेरिया यहाँ पे फुलफिल हो रहा है, स्टॉक थर्टी एट परसेंट नीचे है। अब हमें फॉलिंग वेज को ड्रॉ करने के लिए क्या करना है कि जितने भी रेसिस्टेंस हैं, मेजर रेसिस्टेंस, उनको आइडेंटिफाई करके इस तरीके से एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करना है। तो अगर आप देखोगे तो मैंने यहाँ पे ये जो रेसिस्टेंस आप देख रहे हैं इनको लेकर एक ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ कर दिया। ये सारे के सारे मेजर रेसिस्टेंस हैं, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ये होता है पहला स्टेप।
अब हमें सेम उसी तरीके से सपोर्ट को आइडेंटिफाई करके एक और ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करना है। तो मैं यहाँ से ये आप जितने भी सपोर्ट देख रहे हो इसको लेकर मैं एक और ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करने वाला हूँ। तो यहाँ से मैंने ट्रेंड लाइन खाया और यहाँ से ऐसे करके इस तरीके से एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर दिया। ओके, तो ये जो पैटर्न है एक फॉलिंग वेज के रूप में दिखाई दे रहा है, इसीलिए हम इसको फॉलिंग वेज बोलते हैं। अब यहाँ पे हमारी फॉलिंग वेज की ड्राइंग कंप्लीट हो गई। अब हमें क्या करना है कि जहाँ पे रेसिस्टेंस की लाइन को स्टॉक प्राइस कट करे वहाँ पे हमें अलर्ट हो जाना है। यहाँ पे हमें अब वॉच करना है एक अच्छे खासे कैंडल के बनने का, ग्रीन कैंडल के बनने का। तो अगर आप देखोगे तो ये कैंडल, ये कैंडल यहाँ पे कंफर्मेशन है, लेकिन मैं कभी भी भाग कर किसी स्टॉक को बाय नहीं करता। मैं वेट करता हूँ कि निचले लेवल पे एक अच्छा बुलिश चार्ट पैटर्न बने। तो अगर आपको ये जो फॉलिंग वेज है समझ में आ गया तो मैं इसको हटा देता हूँ। अब अगर आप देखोगे अगर तो यहाँ पे एक और पैटर्न का फॉर्मेशन है। निचले लेवल पे ये जो पैटर्न बन रहा है इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं कप विथ मल्टीपल हैंडल्स या डब्ल्यू पैटर्न। ये बुलिश चार्ट पैटर्न है, ये एक्युमुलेशन को दिखाता है, ये ये बताता है कि यहाँ पे स्मार्ट लोग बाइंग कर रहे हैं। ये जो, जो फेज होता है ये होता है एक्युमुलेशन का फेज। यहाँ पे दो चीज़ें हो सकती है। अगर आप थोड़ा सा और ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे जो स्टॉक है एक रेंज में है, तो हो सकता है कि यहाँ पे स्टॉक थोड़ा सा फिर नीचे आए और जो स्टॉपलॉस वाले हैं उनको बाहर निकाले, लेकिन जैसे ही एक्युमुलेशन पूरा हो जाएगा स्टॉक में एक बड़ी रैली आएगी और स्टॉक वापस से कहाँ जाएगा? स्टॉक वापस से वहीं जाएगा जहाँ से ये नीचे आया है। और यहाँ पे अगेन एक और पैटर्न बनेगा, वो बनेगा पूरा का पूरा राउंडिंग बॉटम, क्योंकि फॉलिंग वेज जहाँ भी बनता है वहाँ पे राउंडिंग बॉटम का बनना तय है, क्योंकि फॉलिंग वेज और राउंडिंग बॉटम दोनों ट्विंस हैं। तो अगर हम टारगेट की बात करें तो करंट मार्केट प्राइस से ये कितना अपसाइड है? यहाँ से लगभग ये थर्टी परसेंट अपसाइड है, जो सिर्फ राउंडिंग बॉटम का टारगेट है और ये मिनिमम टारगेट है। एक बार अगर ये पैटर्न बन जाता है तो उसका एक और टारगेट निकल के आएगा, ये पूरा डेप्थ और इसको रखना है यहाँ पे। ये कितना का है? ये 77% का है। ध्यान देने वाली बात है कि टेक्निकल टारगेट सिर्फ मिनिमम टारगेट होते हैं। आपको सवाल आएगा कि मनीष भाई स्टॉक ऊपर क्यों जाएगा, टारगेट अचीव क्यों होगा, तो आप प्लीज़ इस वीडियो को एक बार जाकर देख लें। अब वापस से आते हैं whirlpool के ऊपर जो मैंने इसको बाय किया है, तो एक बार इसके चार्ट को भी देख लेते हैं। अब जो लोग मुझे लगातार फॉलो करते हैं, मेरे वीडियो को देखते हैं, उनको पता होगा कि whirlpool के ऊपर मैंने मल्टीपल वीडियो अपलोड किया है। अगर आप whirlpool को Value Investing With Manish के साथ सर्च करेंगे तो आपको काफ़ी वीडियो निकल कर आ जाएंगे। जैसा कि आपको पता है कि मैं बॉटम वायर हूँ, तो मैंने इस स्टॉक को बिल्कुल निचले लेवल पे आइडेंटिफाई किया था। यहाँ से मैंने कहीं एक्युमुलेट करना शुरू किया था और जो मेरा टारगेट था इस स्टॉक को लेकर, जो फर्स्ट टारगेट था ये था, ये पूरा का पूरा अगेन राउंडिंग बॉटम। और एक बार ये टारगेट पूरा हो जाता है, राउंडिंग बॉटम बन जाता है, जो फॉलिंग वेज का कंफर्मेशन है, और राउंडिंग बॉटम अगर यहाँ पे बन जाता है तो इसका एक और टारगेट निकल के आएगा और वो क्या होगा, ये पूरा का पूरा डेप्थ और इसको रखेंगे ऊपर। ये फिलहाल अगर करंट मार्केट प्राइस से सिर्फ राउंडिंग बॉटम की ही हम बात करें तो यहाँ पे ये लगभग 17 परसेंट अपसाइड है। और जिस तरीके से ऊपरी लेवल पे यहाँ पे एक्युमुलेशन हो रहा है, अगर आप देखोगे ये जो एक्युमुलेशन हो रहा है और ये जो आज का ब्रेकआउट हुआ है, इसका सीधा सीधा इंडिकेशन ये है कि whirlpool अपने रेसिस्टेंस की तरफ मूव कर रहा है। तो इस स्ट्रेटजी के तहत मैंने इस स्टॉक को और अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया है। आप जानते हैं कि मैं एक रोबोटिक ट्रेडर हूं और मैं हमेशा अपने टारगेट के लिए काम करता हूं। मैं कभी भी मार्केट के फ्लक्चुएशन के साथ फ्लक्चुएट नहीं होता। तीसरा स्टॉक है टेक महिंद्रा। टेक महिंद्रा को बाय करने का रीज़न ये है कि यहाँ पे भी एक बेहतरीन चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। आईटी सेक्टर को लेकर मैं काफ़ी बुलिश हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि आईटी सेक्टर में एक बड़ी रैली आएगी। टेक महिंद्रा के ऊपर भी मैंने काफ़ी वीडियो अपलोड किए हैं, अगर आप जाकर सर्च करोगे तो आप बहुत सारे वीडियो निकल कर आ जाएंगे टेक महिंद्रा के ऊपर। एक वीडियो मैंने एक साल पहले डाला था, उस समय इसका जो प्राइस था थाउजेंड रुपीज़ के ऊपर था। और यहाँ पे अगर बात करें तो स्टॉक सोलह सौ के ऊपर ट्रेड कर रहा है और जो टारगेट यहाँ पे निकल के आ रहा है, जो पैटर्न यहाँ पे बन रहा है, वो ये इशारा कर रहा है कि यहाँ से एक बड़ी रैली है, क्योंकि ये जो पैटर्न है इसको बोलते हैं इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर। और अगर सिर्फ इसकी टारगेट की बात करें तो यहाँ पे ये जो टारगेट है बाईस सौ का निकल के आ रहा है। क्यों जाएगा स्टॉक, टारगेट अचीव क्यों होगा? क्यों होगा कि बिजनेस अच्छा है, एफ I I D I की बेहतरीन होल्डिंग है और अच्छा चार्ट पैटर्न बन रहा है। इसलिए यहाँ पे मैंने पूरे पेशेंस के साथ जो मेरी होल्डिंग है उसको बना के रखा है। एक हज़ार से यहाँ पे एक साल में साढ़े सोलह सौ का आना अपने आप में एक अच्छा खासा रिटर्न है। और मार्केट में जो भी पेशेंस के साथ बैठते हैं, जो फ्लक्चुएशन को झेलने की हिम्मत रखते हैं, पैसा उन्हीं का बनता है। तो ये तरीका है stock market में काम करने का। अगर आप इस तरीके से काम नहीं करेंगे, अगर आप पैटर्न को फॉलो नहीं करेंगे, अगर आप वैल्यूएशन को नहीं देखेंगे, अगर आप अच्छे प्रोफेशनल तरीके से काम नहीं करेंगे तो डेफिनेटली आपका पैसा नहीं बनेगा। पैसे बनाने के लिए आपको एक सही अप्रोच होना चाहिए। जैसे आपको चार्ट पैटर्न फॉलो करना है, जैसे मैं करता हूँ। ये आप देखो निफ्टी वन थाउजेंड, निफ्टी स्मॉल कैप टू फिफ्टी, यहाँ पे मल्टीपल वॉच लिस्ट है। मैं एक एक करके इन सारे स्टॉक को देखता हूँ, फिर उनको फंडामेंटल पर जाकर चेक करता हूँ, वहाँ से अ, क-, मुझे कंफर्मेशन मिलता है, फिर अगेन मैं उसको बाय करता हूँ। और यही रीज़न है कि अ, मार्केट में मैं लगातार प्रॉफिटेबल हूँ। अ, जो लोग मुझे फॉलो करते हैं उनको पता है कि प्रॉफिट यहाँ पे किस तरीके से आता है। stock market को अगर आप डिटेल में सीखना चाहते हैं तो आप मेरा वन सितंबर से मेरी क्लासेस शुरू हो रही है, आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। Thank you so much.